नमस्कार, मैं हूं अभिषेक त्यागी। पृथ्वी शॉ भारत का उभरता हुआ शानदार बल्लेबाज, लेकिन इसी साल फरवरी में जब इस युवा बल्लेबाज पर डोपिंग के चलते बैन लगा तो हर कोई हैरान था। तभी से ही हर किसी को इस खिलाड़ी की वापसी का इंतजार था, लेकिन अब आठ महीने बाद पृथ्वी शॉ की मैदान पर वापसी हो गई है, वो भी उसी अंदाज में जिस अंदाज के लिए पृथ्वी शॉ जाने जाते थे। बैन खत्म होते ही पृथ्वी शॉ ने धुआंधार अंदाज में अर्धशतक जड़कर अपनी वापसी के बारे में सबको बता दिया। दरअसल रविवार को सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी में पृथ्वी शॉ जब मुंबई की ओर से असम के खिलाफ मैदान पर उतरे तो हर किसी की नज़र पृथ्वी शॉ पर ही थी और उन्होंने भी इस मौके का फायदा उठाते हुए अड़तीस गेंदों पर तिरसठ रन बनाए। बैन के बाद पृथ्वी शॉ की बल्लेबाजी ऐसी रही कि उन्होंने अपना अर्धशतक केवल बत्तीस गेंदों पर ही पूरा कर लिया, तो मिड विकेट पर बड़ा शॉट खेलने के चक्कर में अपना विकेट गंवा बैठे। वैसे आपको बता दें कि इसी साल बाईस फरवरी को पृथ्वी शॉ के यूरिन का सैंपल लिया गया था, जिसमें प्रतिबंधित पदार्थ टर्ब्यूटलाइन मिला था, जिसका इस्तेमाल कफ सिरप में किया जाता है। इसके बाद पृथ्वी शॉ पर बैन लगा दिया गया था। आपको बता दें कि बैन लगने से पहले पृथ्वी शॉ पिछले साल टीम इंडिया का हिस्सा थे और वेस्टइंडीज के खिलाफ टेस्ट में एक सौ चौंतीस रन की पारी खेलकर शानदार डेब्यू किया था। इस सीरीज के तीन मैचों में उन्होंने दो सौ सैंतीस रन बनाए थे। इसके बाद उन्हें ऑस्ट्रेलिया दौरे के लिए भी टीम में चुना गया, लेकिन पहले टेस्ट मैच से पहले वार्म अप मैच में उन्हें गंभीर चोट लगने की वजह से टीम से बाहर हो गए थे। लेकिन अब जब पृथ्वी शॉ वापसी कर चुके हैं तो उनकी नज़र टीम इंडिया में वापसी करने पर है। लेकिन अब उन्हें ओपनर के तौर पर RohitSharma और Mayank Agarwal की जोड़ी से कड़ी टक्कर मिलेगी। लेकिन उम्मीद है कि ये युवा बल्लेबाज जल्द ही वापसी करेगा। क्रिकेट से जुड़ी खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए। नमस्कार।